हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ न्यू डिजाइन झालर। और देखिए इस झालर में मैंने चिड़िया बनाई हुई हैं, चिड़िया वाली झालर है। इसको मैंने बहुत ही आसान तरीके से बताया है, तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। ये देखिए सबसे पहले मैं ये इस तरह की चिड़िया बना के कंप्लीट करूंगी। तो देखिए इसका शेप बिल्कुल गौरैया की तरह दिखता है और इनको मैंने बहुत ही आसान तरीके से बनाया है। तो देखिए मैंने वाइट कलर लिया है, आप अपने मनपसंद का कलर ले सकते हैं। और देखिए यहाँ पे मैंने बारह नंबर क्रोशिया लिया है। तो देखिए इस तरह से हम पहले एक मैजिक रिंग बनाएंगे। देखिए दो फिंगर पे लपेट लिया, इसको हमने ऐसे यहाँ से निकाल लिया। ये देखिए अब यहाँ से देखिए एक चैन बनाऊंगी। अब इसके अंदर से ऐसे सिंगल क्रोशिया, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये देखिए छः सिंगल क्रोशिया मैंने इसमें बना लिए। अब देखिए इसको हम ऐसे खींच देंगे। ये देखिए यहाँ से खींच दिया तो ये देखिए राउंड शेप में आ जाएगा ऐसे। अब हम यहाँ पे फर्स्ट वाले में स्लिप स्टिच कर देंगे इसको ऐसे। तो देखिए ये ज्वाइंट हो गया और एक ये ऐसे रिंग बन के कंप्लीट हो गया। अब देखिए यहाँ पे छः जो बनाए हैं इनमें हम दो दो बार बनाएंगे, तो यहाँ पे बारह सिंगल क्रोशिया बन के कंप्लीट होंगे। तो इसी स्पेस में से हम देखिए पहले एक चैन बनाएंगे इसमें ऐसे और इसी में से हम बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक, वापस इसी में बनाएंगे दो, अब दूसरी चैन में तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और देखिए बारह। बारह बनाने के बाद देखिए अब हम इसको यहाँ पे फर्स्ट वाले में स्लिप स्टिच कर देंगे। ये देखिए इस तरह से ऐसे। अब देखिए यहाँ पे हम एक बूल इस तरह से रख लेंगे और यहाँ से हम तीसरा राउंड शुरू करेंगे। अब देखिए बारह जो हमने बनाए हैं उन पे हम बारह टाइम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इसको आपको इस तरह से रखना है ताकि आपको यहाँ से पता चले कि यहाँ से हमने राउंड स्टार्ट किया है। हर एक में एक बार, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। ये देखिए बारह सिंगल क्रोशिया मैंने बना लिए और यहाँ पे देखिए इस तरह से इसको हमने अब इसको मैं निकाल लिया और यहाँ पे ऐसे रख लेंगे। अब यहाँ से दूसरा राउंड स्टार्ट करेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ से एक, दो, तीन। अब देखिए इसमें भी हम दूसरे राउंड में भी बारह टाइम बनाएंगे। चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और देखिए ये बारह। ये देखिए इसको हम निकाल लेंगे। अब यहाँ पे दो राउंड कंप्लीट हो गए। अब देखिए यहाँ से हम इसको यहाँ रखेंगे और अब हम इसमें फंदे बढ़ाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे एक, एक में एक बार और एक में दो बार। अब छह फंदे इसमें बढ़ा लेंगे तो अठारह फंदे इस रो में हमारे पास हो जाएंगे। एक में हम एक बार बना रहे हैं और एक में दो बार। एक, दो, वापस देखिए एक, दो, एक चैन में एक बार, एक चैन में दो बार। इस तरह से इस राउंड को हमें कंप्लीट करना है। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे बढ़ा लिए हैं। ये देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांचवें राउंड में मेरे पास अठारह सिंगल क्रोशिया हैं। अब देखिए इसको हम ऐसे निकाल लेंगे और यहाँ से देखिए इसमें से हम बनाएंगे। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। ये देखिए नौ सिंगल क्रोशिया मैंने बनाए। अब देखिए यहाँ से हम ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, आठ चैन बना ली मैंने इसमें। और देखिए अब यहाँ से हम ऐसे एक को छोड़ देंगे और दूसरे में हम बनाएंगे। देखिए ये वाला छोड़ेंगे, इसमें हम बनाएंगे ऐसे डबल क्रोशिया इस तरह से।
ऐसे, ये देखिए एक, अब दूसरी चेन में दो, ये देखिए तीन, चार, पाँच और देखिए यहाँ पे छः। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे ये इसकी टेल आ जाएगी चिड़िया की। अब देखिए हम यहाँ से देखिए सेकंड वाले में यहाँ से देखिए मैंने ये बनाया। अब यहीं से हम वापस इसको ऐसे ज्वाइन कर लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और देखिए नौ। नौ टाइम मैंने इधर भी बना लिया, नौ मैंने इधर बनाए, नौ टाइम इधर बना लिया। अब हम इसको ऐसे ऊपर कर लेंगे। ये देखिए, आप देखिए यहाँ पे इस तरह से, ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। ये देखिए नौ तो मैंने ये बना लिए और तीन मैं इस साइड से बनाऊंगी, ये टेल के तरफ से। तो यहाँ से ये दस, ग्यारह, बारह, इस रो में बारह मेरे पास इस साइड हो गए। अब यहाँ से हम एक चेन बनाएंगे और इसको यहीं से देखिए इस तरह से कर लेंगे टेल को। और यहाँ से देखिए एक, दो, तीन, तीन को मतलब ऐसे करके यहाँ से अब हम बनाना स्टार्ट करेंगे इस, इस तरफ। ये देखिए एक, दो, तीन, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। ये देखिए अब मेरे पास यहाँ पे देखिए चौबीस सिंगल क्रोशिया हैं, बारह इधर हैं और बारह ही इस साइड हैं। अब देखिए यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात, आठवां राउंड स्टार्ट करेंगे। तो आठवां में मेरे पास सिर्फ चौबीस क्रोसी सिंगल क्रोशिया ही रहेंगे, आठवें में और नौवें में दो ऐसे ही बुनने हैं। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और देखिए बारह। अब देखिए जो मैंने यहाँ पे एक चैन बनाया था इस पे हम नहीं बनाएंगे, इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे, यहाँ पे बनाएंगे इस साइड ऐसे। अब देखिए इसी तरह से हम यहाँ तक मैंने बना लिया, पूरे में ये वाला राउंड कंप्लीट करेंगे, एक और करेंगे, चौबीस पूरे बना के इसको कंप्लीट कर लेते हैं, फिर चौबीस का और एक को बना लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने पूरे नौ राउंड कंप्लीट कर लिए, यहाँ से काउंट करेंगे और दो मैंने चौबीस के किए हुए हैं। अब देखिए यहाँ से हम इसको धागे को ऐसे रख लेंगे, ऐसे देखिए। अब यहाँ से हम बनाएंगे इसको, तो देखिए दो में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक और दो। अब देखिए यहाँ पे हमें फंदे कम करने हैं, नीचे का शेप इसका बनाना है। अब देखिए यहाँ से ऐसे एक चैन देखिए और दूसरे में से ऐसे, ये देखिए यहाँ से इस तरह से बना देंगे। ये देखिए अब आगे दो, ऐसे एक और दो। अब देखिए फिर से यहाँ से एक दो, ये देखिए अब यहाँ पे एक दो, यहाँ से देखिए एक और दो, ये हाफ चैन ले रही हूँ मैं इसमें से ऐसे, यहाँ पे एक दो और इसमें से देखिए एक दो, इस तरह से हम पूरी रो में कम करते हुए जाएंगे। एक दो और देखिए इस तरह से इसको कम कर दिया मैंने। उसके बाद देखिए एक दो, इस तरह से। ये देखिए, अब हम इसे ऊपर के साइड कर लेंगे निकाल के। ये देखिए कर लिया। अब हम यहाँ से देखिए एक में एक बार बनाएंगे, उसके बाद हम देखिए दो इस तरह से चैन लेके इनको ऐसे कर देंगे और एक में एक बार फिर हम दो ये चैन लेंगे ऐसे और इनको एक साथ बना देंगे ऐसे। देखिए पूरा इसी तरह से ये राउंड हम कंप्लीट कर लेंगे, एक में एक बार और ये दो चैन निकाल के ऐसे करते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से ये दो इसकी चैन लेंगे ऐसे, एक और दो, इस तरह से। अब ये, ये देखिए यहाँ पे छोटा सा होल रह गया। अब इसमें से हम थोड़ा सा इसमें कॉटन फिल करेंगे और देखिए इस तरह से ये इसका शेप आ जाएगा। तो मैं ये देखिए इस तरह से मैं थोड़ा सा फाइबर ले रही हूँ, आप चाहें तो इसमें कॉटन भी भर सकते हैं। तो देखिए यहाँ से हम इसमें ऐसे फिल कर देंगे थोड़ा सा, और ज़्यादा नहीं भरना है आपको, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होनी चाहिए। ये देखिए ताकि ये धुलने पे एकदम से अच्छी सी रहे। भरने के बाद ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से मैं थोड़ा सा फाइबर ले रही हूँ, आप चाहें तो इसमें कॉटन भी भर सकते हैं। तो देखिए यहाँ से हम इसमें ऐसे फिल कर देंगे थोड़ा सा, और ज़्यादा नहीं भरना है आपको, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होनी चाहिए। ये देखिए ताकि ये धुलने पे एकदम से अच्छी सी रहे। भरने के बाद ये देखिए इस तरह से। अब देखिए मैं यहाँ से क्रोशिया हुक को इसके अंदर डाल के और इस धागे को मैं अंदर कर दूंगी ऐसे, ताकि ये खुले नहीं और फिनिशिंग भी अच्छी रहे। इस तरह से थोड़ा सा अंदर कर देंगे, उसके बाद हम इसे कट कर देंगे। यहाँ से छोटा काटें आप, उसके बाद इसको अंदर इजीली ये हो जाएगा। और देखिए इस तरह से इसका शेप आ गया।
अब देखिए मैं इसकी चोंच बनाऊंगी। तो चोंच बनाने के लिए देखिए इस तरह से पिंक कलर की मैंने बनाई हुई है। तो यहाँ से देखिए सेंटर में जहाँ पे आपने ये धागा डाला हुआ है, यहाँ पे एक दो तीन, तीसरे राउंड में शुरू करेंगे। और देखिए मैं पतला क्रोशिया ले रही हूँ, यहाँ पे छः नंबर क्रोशिया ले रही हूँ मैं। तो यहाँ से मैं ऐसे देखिए इसको मैं डाल के ऐसे इस तरह से, ये देखिए। अब यहाँ से एक दो तीन, तीन चैन बना ली मैंने। अब देखिए इसको हमने जहाँ से ये डाला था वहीं पे ऐसे करके ऊपर के साइड देखिए यहाँ से ऐसे इसको एक बार ऐसे निकाल देंगे। ये देखिए अब देखिए हम इस बूल को कट कर लेंगे ऐसे, यहाँ से ऐसे खींच देंगे। ये देखिए इस तरह से ये चोंच इसकी बन जाएगी। अब देखिए हम यहाँ से कहीं से भी आप क्रोशिया हुक डाल के इसको धागे को अंदर के साइड कर दीजिए ऐसे, ताकि इसकी फिनिशिंग भी अच्छी रहे और ये धागा अंदर के साइड भी चला जाए ऐसे। ये देखिए इस तरह से ये चोंच बन के रेडी है। अब देखिए इसकी आई बनाएंगे, आंख। ये देखिए अब देखिए यहाँ से ऐसे एक दो तीन, तीसरे राउंड में हम इस साइड भी ऐसे एक दो तीन यहाँ पे ऐसे बराबर पे हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से ऐसे। अब देखिए यहाँ पे हमने नॉट नहीं लगाई है, थोड़ा सा अंदर कर लेंगे धागे को ऐसे। और यहाँ से पहले हम इधर की आंख बना देंगे इसकी। ये देखिए एक बार कर दिया और इसी को हम एक बार और ऐसे करके इस साइड निकाल लेंगे। देखिए थोड़ा सा पॉइंट है हल्का सा, यहीं पे हम बनाएंगे इसकी। ये देखिए इस साइड की बन गई। अब ऐसे ही हम इस साइड की बनाएंगे। ये देखिए एक बार हम और इसको निकालेंगे और देखिए जब हम निकालेंगे तो यहाँ पे ऐसे धागा निकाल लेंगे आके सिर पे इसके। ये देखिए और इस वूल को हम कट कर देंगे यहाँ से छोटा सा ऐसे, और इसको हम क्रोशिया से अंदर के साइड ऐसे कर देंगे ताकि यहाँ से दिखे नहीं। ये देखिए इस तरह से ये बनके तैयार है। ये देखिए काफी प्यारी लग रही है, छोटी सी है लेकिन बहुत सुंदर लग रही है। आप देखिए इस तरह की मैं लटकन बनाऊंगी। तो इसे बनाने के लिए देखिए मैं माचिस ले रही हूँ, आप चाहें तो फिंगर पे भी बना सकते हैं।
ये देखिए इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। सत्रह बार मैंने इसमें लपेटा है। अगर आपकी बुल पतली है तो आप ज़्यादा टाइम लपेट सकते हैं। अब देखिए हम यहाँ से इसको इस तरह से सुई से यहाँ से ऐसे एक बार बांध लेंगे। यहाँ पे बांध लिया इस तरह से। और देखिए यहाँ से अब हम इसको काट देंगे ऐसे निकाल के। ये देखिए ये बिल्कुल बराबर बनेगा इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो। देखिए इसको काट दिया, यहाँ से अब हम ऐसे कर लेंगे, इसको पलट दिया मैंने। और देखिए यहाँ से इसको हम ऐसे करके ये देखिए ऐसे पकड़ लेंगे और इसी धागे से हम यहाँ पे इसको एक बार टाइट करके ऐसे ऐसे बांध देंगे। ये देखिए ऐसे बांध दिया, एक बार और निकाल दिया। और देखिए इस धागे को हम अंदर के साइड इसमें ऐसे कर देंगे। ये देखिए इसको छोड़ देंगे। अब सारे जो हैं इनको हम ऐसे पकड़ के एक बार यहाँ से मिलाते हुए थोड़ा सा ऐसे कट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब देखिए मुझे कुछ मोती चाहिए जो मैंने इसमें इस तरह से पिरो लिए हैं वूल में। और देखिए यहाँ से अब मैं एक चिड़िया लूंगी। देखिए इसके यहाँ से सेंटर से इसको हम ऐसे देखिए इस तरह से निकाल लेंगे। ये देखिए इतना धागा निकालेंगे इसका। अब देखिए यहाँ से हम इसमें मोती डालेंगे। पहले हम छोटा मोती डालेंगे इसमें एक, और देखिए बाद में ये बड़ा, दो साइज के मोती डाल रही हूँ। आप कलरफुल भी इसमें डाल सकते हैं। अब देखिए हम इसको लटकन को डालेंगे। तो लटकन देखिए यहाँ से मैं सेंटर में इसको ऐसे निकालूंगी। ये देखिए, और यहाँ पे इसको एक बार ऐसे बांध दूंगी और एक बार और इसको ऐसे करके नीचे के साइड से खींच देंगे धागा को। इस धागे को हम छोड़ देंगे और यहाँ से इस, इसमें ऐसे करके बराबर इसके कट कर दूंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम इस चिड़िया को ऐसे करेंगे। देखिए ये वाले मोती हम इसके पास में ला लें और हल्के से ऐसे चिड़िया को खींच देंगे। ये देखिए हल्का सा खींचना है इसको ताकि यहाँ तक ये ऐसे आ जाए। अब देखिए हम यहाँ से इसमें पफ डिजाइन बनाएंगे। तो देखिए इसमें से यहाँ से हमने एक क्रोशिया ऐसे करके किया और यहाँ से ऐसे, ये देखिए इसको हमने ऐसे कर लिया। अब यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, आठ चैन बनाई। अब देखिए मैं छोटा क्रोशिया लूंगी यहाँ पे, जिससे मैं मोती इसके अंदर डालूंगी। तो देखिए दो मोती मैं ऐसे करके यहाँ पे लाके और देखिए इसके अंदर से ऐसे क्रोशिया को डाल के ऐसे इनको निकाल दूंगी। ये देखिए ये हो गया। वापस इसमें डालेंगे और इस फंदे को हम ऐसे करके इसमें ऐसे खींच लेंगे और देखिए यहाँ पे ऐसे मोती लाएंगे बीच में। इसके मोती इतना बड़ा होना चाहिए जो इस चेन में आ जाए आपके। अब देखिए यहाँ से हम इस फंदे को फिर से ले लेंगे और यहाँ पे हम पफ बनाएंगे। ये देखिए ऐसे कर खींचेंगे थोड़ा सा और देखिए जितना बड़ा आपको पफ चाहिए उतना आप यहाँ पे फंदा बना लें। और यहाँ से एक चेन को छोड़ के दूसरी चेन में से ऐसे एक, एक मैंने पहले लिया था, दो, तीन, चार, पाँच, पांच टाइम मैंने ये पफ बना लिया ऐसे। अब इनको हम एक साथ निकाल देंगे। देखिए ऐसे लॉक करेंगे इसको। अब देखिए यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ चैन। अब छोटा वाला क्रोशिया ले लेंगे और देखिए दो मोती हम फिर से इसके अंदर से कर देंगे ऐसे। देखिए ऐसे खींच देंगे और इसके अंदर से भी ये देखिए इसको हम ऐसे कर देंगे। अब हम इस क्रोशिया को लेके यहाँ पे एक फिर से पफ बनाएंगे ऐसे खींच लिया और यहाँ से देखिए सेकंड वाले में से हम ऐसे बनाएंगे ऐसे चार और देखिए ये पांच, पांच टाइम बनाने के बाद हम इसको ऐसे बंद कर देंगे। एक, दो, तीन, चार। अब देखिए लास्ट में जो हम बनाएंगे उसमें हम चार की चेन रखेंगे और देखिए अब हम इन मोतियों को फिर से इसके अंदर क्रोशिया से डाल देंगे ऐसे। ये हो गया इसके अंदर से ऐसे। और इस बूल को हम थोड़ा सा बड़ा कट कर देंगे ऐसे थोड़ा सा, और इस फंदे में से हम इसको एंड में निकाल देंगे। ये देखिए इस तरह से मुझे बना के कंप्लीट करने हैं। देखिए ऐसे मैंने ये दो का बनाया, सेंटर में मैं तीन का रखूंगी जो बीच का रहेगा और इधर का एक का, इस तरह से मैं बनाऊंगी। एक एक करके मैं कम करते जाऊंगी। अब देखिए यहाँ पे हम एक से स्टार्ट करेंगे जिसमें एक पफ बना है। देखिए इस कॉर्नर पे ऐसे यहाँ पे बांधेंगे और दो वाला जो है देखिए एक और दो यहाँ पे ऐसे बांधेंगे और तीन वाला इसके सेंटर में बांधेंगे ऐसे। और देखिए यहाँ से देखिए अब मैं फिर से दो वाला रिपीट करूंगी ऐसे इस साइड को, ये देखिए। और उसके बाद यहाँ पे एक वाला रिपीट करूंगी। देखिए अब इसी पार्ट्स को हम आगे दोहरा देंगे। तो इस तरह से ये पूरी बना के हम कंप्लीट करेंगे। देखिए पहले एक पफ वाला, दो, फिर तीन, फिर यहाँ पे दो, फिर एक। और देखिए मैंने इस तरह से ये इस चिड़ियों को रखा है, दो का मुंह इधर किया है और दो का इधर, बीच वाली का ऐसे। तो मैं ऐसे ही इनको यहाँ से देखिए स्टार्टिंग से मैं आपको बांध के दिखाती हूँ। ये देखिए इसमें से हम ऐसे सुई को डाल लेंगे। अब देखिए जो पिंक वाला पार्ट्स है इसमें हम ऐसे इसको बांध देंगे अच्छे से ताकि ये खुले नहीं। ये देखिए एक बार हम इसमें से भी ऐसे निकाल लेंगे। और देखिए इस साइड उल्टे तरफ हम इसे अच्छे से टाँक देंगे। और ये वाली बूल भी है जो, इसको भी हम अंदर के साइड इसमें फंसा देंगे ऐसे और इसको हम कट कर देंगे ऐसे। ये देखिए एक चिड़िया ये बन गई है। ये देखिए इसी तरीके से हम इसमें पिंक वाले पार्ट्स में इसको भी बांधेंगे, फिर वापस पिंक वाले में, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे। इसी को हम आगे रिपीट करेंगे। जितनी बड़ी आपको चाहिए उस हिसाब से हम ये दो तरह की दो डिजाइन डालेंगे इसमें। तो हम बांध लेते हैं।